नमस्कार दोस्तों, Cambridge Learning Point में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आइए आज हम लोग सॉल्व करते हैं प्रश्नावली 1.2, क्लास टेंथ का प्रश्नावली 1.2 का पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। क्वेश्चन क्या कह रहा है बच्चों, कह निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। देखिए बच्चों, अगर आपको यह हमारी वीडियो अच्छी लगे तो कृपया आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। आइए हम लोग देखते हैं, इनके कुछ नियम के बारे में जानते हैं कि किस नियम के अनुसार हम इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ठीक है बच्चों, आइए देखते हैं। देखिए इसमें कहा गया प्रश्नावली 1.2 में विभा पहले हम लोग को जानना है कि विभाजिता का नियम क्या होता है, विभाजिता क्या है, विभाजिता का नियम क्या है, पहले हम लोग इनको जानते हैं। देखें क्या कह रहा है कि दो से विभाजिता का नियम, आप यहाँ देख रहे होंगे, यहाँ लिखा हुआ दो से विभाजिता का नियम, संख्या का इकाई अंक जीरो दो चार छः आठ होना चाहिए। देखिए विभाजिता का नियम का मतलब यह हो गया, ध्यान दीजिए, जैसे भी कोई किसी भी संख्या को हमें विभाजित करना है, जैसे कि देखिए अभी यहीं पे आपका बारह लिखा हुआ है, ठीक है, ये देख रहे हैं ना, यहाँ पे ये बारह है ना, यहाँ पे देखिए इस बारह को हमको क्या करना है, विभाजित करना है। तो इसको विभाजित करने से पहले हम लोग को क्या करना पड़ेगा, जानना पड़ेगा कौन कौन सी संख्या से विभाजित हो सकती है। सबसे बड़ी बात यही है बच्चों कि हमें यह पहचान करना पड़ेगा कि कौन सी संख्या से यह विभाजित होगी। ठीक है, तो देखिए जैसे यह बारह है तो यहाँ पे देखिए ये दो से विभाजित होगी। कैसे दो से विभाजित होगी, क्योंकि ये जिसका ये इकाई का अंक जो है, ये चीज आप देखें लास्ट वाला, यह क्या है, दो है। तो ये हमने यहाँ दिखा लिखा है ना, देखिए क्या लिखा है कि संख्या का इकाई अंक जीरो दो चार छः आठ होना चाहिए। मतलब संख्या का जो इकाई अंक है, जैसे देखिए यहाँ पर देख रहे हैं जीरो है, यहाँ पे क्या आपका बच्चों दो है, यहाँ पे क्या आपका दो है, समझ में आ रहा? जैसे और कुछ हम संख्याओं को बताएं, जैसे मान लीजिए यहाँ पे आठ सौ चौवन लिखा है, तो यहाँ पे लास्ट में क्या है बच्चों आपका चार है। मतलब आपको इनको देखना लास्ट वाले अंक को, ना कि आप उनके आगे के देखिए। ये जो आपका लास्ट वाला अंक है इसको आप देखिए, अगर यह आपका जीरो है, दो है, जीरो दो चार छः आठ, तो आप तुरंत इसको पहचान लीजिए कि यह संख्या किससे कटेगी, यह बच्चों दो से कटेगी। समझ में आ रहा है? आते हैं अगले नियम की तरफ देखते हैं। देखिए अगला नियम क्या कर रहा है, अगला नियम देखिए क्या है हमारा बच्चों, तीन से विभाजिता का नियम। तीन से विभाजिता का नियम का मतलब क्या होता है कि अब ऐसी कौन से कौन, बहुत सारी ऐसी संख्याएं होती है बच्चों कि जो कि दो से विभाजित नहीं होती, बहुत सारी ऐसी संख्याएं जो कि दो से विभाजित नहीं होती। अब वह दो से विभाजित नहीं होती, अब वो कौन सी ऐसी संख्या जिससे वह विभाजित होगी, तो ध्यान दीजिए वो कौन सी संख्या है। जरूरी नहीं है कि सारी संख्याओं में ऐसा नियम लागू हो, आपको पहले पहचान करना पड़ेगा। पहचान करना, देखिए तीन से विभाज्यता का नियम क्या कर रहा है, कर रहा है संख्या के अंकों का योग तीन से विभक्त होना चाहिए। मतलब जो भी आप संख्या आपके पास है जिसको आप विभाजित करना चाहते हैं, जिसका आप गुणनखंड करना चाहते हैं, तो पहले उस संख्या का क्या करिए, योग करिए। योग करने के बाद उसको तीन से विभाजित करिए। अगर वह संख्या तीन से विभाजित हो जा रही है तो आप समझ जाइए कि वह संख्या आपकी पूरी पूरी क्या होगी, तीन से विभाजित होगी। अगर नहीं हो रही तो हमें फिर क्या करना है, अगले अंक से उसको चेक करना है, अगले अंक के द्वारा हम उसको विभाजित करेंगे। आइए देखते हैं पहले इसको इसको थोड़ा डिटेल समझते हैं। देखिए आप 225 लिखा है, 1275 लिखा है और क्या लिखा है, 75 लिखा है। हाँ, तो हम इसको कैसे चेक करते हैं, देखिए जैसे 225 लिखा है तो हम 225 को कैसे देखेंगे, पहले क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, पहले क्या करेंगे हम लोग, दो प्लस दो प्लस क्या करेंगे, पाँच। ठीक है बच्चों, अब दो प्लस दो प्लस पाँच, दो प्लस दो कितना हो जाएगा आपका, चार हो जाएगा। और फिर उसमें पाँच को ऐड कर देंगे, पाँच को जोड़ देंगे बेटा, तो क्या हो जाएगा आपका, कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, दो प्लस दो चार और पाँच चार कितना हो जाएगा आपका, नौ। अब ये जो आपको नौ दिखाई दे रहा है, ये आप अच्छी तरीके से अगर थ्री का टेबल पढ़ेंगे तो थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स और थ्री थ्री जा क्या हो जाएगा आपका, नाइन। इसका मतलब ये थ्री से क्या हो जाएगा आपका, ये नौ पूरी पूरी क्या हो जाएगी, विभाजित हो जाएगी। इसका मतलब ये जो आप दो सौ पच्चीस दिख रहे हैं, ये दो सौ पच्चीस भी किससे विभाजित हो जाएगी बच्चों, तीन से पूरी पूरी क्या हो जाएगी, विभाजित हो जाएगी। समझ में आ रहा है? हम उम्मीद करते हैं आप ये जो आप देख रहे हैं आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ रहा होगा। अगर आपको यहाँ पे कोई डाउट हो रहा है तो आप क्या करिए, कमेंट सेक्शन में जाइए और वहाँ पे आप कमेंट करिए, जो भी आपको डाउट हो कमेंट करिए, हम उस पर जो है क्या कहते हैं कि एक नया वीडियो बनाए। तुरंत इस जो आपका डाउट है उसका सोल्यूशन चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहाँ पे आपका हमारा Whatsapp Number मिलेगा, आप वहाँ पे आप मैसेज करिए, हम आपको तुरंत आपका डाउट वहाँ से क्लियर कर देंगे। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं। तो देखिए उसी प्रकार से यहाँ पे आपका क्या है, बारह सौ पचहत्तर देख रहे हैं, बारह सौ पचहत्तर क्या है, या बारह सौ पचहत्तर को अगर हम लोग देखते हैं तो ये क्या लिखा है, बारह सौ पचहत्तर। हम इसको चेक करते हैं क्या यह तीन से विभाजित होगी कि नहीं विभाजित। इसको चेक करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, वन प्लस टू प्लस क्या करेंगे बच्चों, सेवन, और सेवन के बाद क्या करेंगे, फाइव। इनको पूरा क्या करना, ऐड करना। ऐड करने के बाद हम उसको चेक तीन से डिवाइड करेंगे। अगर वह तीन से पूरी पूरी विभाजित हो जा रही है तो वह संख्या जो आपकी बारह सौ पचहत्तर है यह क्या होगी बच्चों, तीन से विभाजित हो जाएगी। देखते हैं वन प्लस टू आपका थ्री हो जाएगा, मैं सेवन ऐड कर देंगे तो आपका टेन हो जाएगा, और टेन में आप फाइव ऐड कर देंगे कितना हो जाएगा बच्चों आपका, फिफ्टीन। समझ में आ रहा है? अभी जो आप फिफ्टीन देख रहे हैं, आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि फिफ्टीन जो है थ्री के टेबल में आता है। इसका मतलब ये थ्री से पूरी पूरी क्या हो जाएगी, विभाजित हो जाएगी। इसका मतलब क्या हुआ, ये जो बारह सौ पचहत्तर है ये आपका क्या हो जाएगा, थ्री से विभाजित हो जाएगा। आगे देखिए सेवेंटी फाइव लिखा हुआ है ना, सेवेंटी फाइव को भी उसी प्रकार से हम लोग देख लेते हैं। सेवेंटी फाइव क्या करेंगे, सेवन और प्लस क्या आ गया बच्चों आपका फाइव, ऐड करेंगे कितना होगा आपका, सात पाँच बारह। समझ में आ रहा है कितना होगा बच्चों आपका, सात पाँच बारह। और ये आप जानते हैं जैसे कि ये ट्वेल्व है, ट्वेल्व है। तो ये ट्वेल्व जो है, जो आपका बारह है, ये भी आपका थ्री से क्या हो जाएगा, विभाजित हो जाएगा। इसका मतलब सेवेंटी फाइव भी आपका थ्री से क्या हो जाएगा, विभाजित। मतलब कि ये आपका दो सौ पच्चीस, बारह सौ पचहत्तर और पचहत्तर, ये क्या होगा बच्चों, थ्री से पूरी पूरी विभाजित हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं हम लोग, देखते हैं अगले नियम की तरफ चलते हैं। अगला नियम हमारा क्या कहता है, ध्यान दीजिएगा। अगला नियम हमारा बताता है कि चार से विभाजिता का नियम। ठीक है बच्चों, चार से विभाजिता का नियम, ध्यान दीजिएगा। चार से विभाजिता का नियम क्या है, किसी संख्या के अंतिम दो अंक, ध्यान दीजिएगा, चाहे जितनी बड़ी संख्या हो, चाहे जितनी बड़ी संख्या हो उससे मतलब नहीं है, बस उसके लास्ट का, लास्ट का दो अंक, मतलब इकाई और दहाई को आपको लेना है, बाकी पूरे को आपको क्या करना है, छोड़ना है। मतलब किसी भी संख्या का अंतिम दो अंक यदि चार से विभाजित हो तो पूरी संख्या क्या हो जाएगी बच्चों, वो पूरी संख्या क्या हो जाएगी, चार से विभाजित हो जाएगी। जैसे कि ये देखिए 516 लिखा हुआ है ना, तो 516 में हमको क्या ले, लेना है, लास्ट के दो अंकों को। लास्ट का दो अंक आपका देखिए बच्चों ये है, कौन है आपका, ये सिक्सटीन, सोलह आपका, ठीक है। यह जो सोलह है ये लास्ट का दो अंक है, क्या यह फोर से विभाजित हो रही नहीं? अगर हम उसको जो है चार से इसमें भाग दे रहे हैं तो क्या है पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है कि नहीं? तो चार देखिए फोर फोर जा कितना होता है आपका सिक्सटीन, यह पूरा पूरा क्या हो गया बच्चों, डिवाइड हो गया। इसका मतलब ये जो 516 आप देख रहे हैं, ये 516 क्या हो जाएगा, फोर से पूरा पूरा क्या हो जाएगा, विभाजित हो जाएगा। आगे नेक्स्ट पे देखते हैं, अगले वाले देखते हैं बच्चों क्या कर रहा है, एक हजार बत्तीस। अब एक हजार बत्तीस ध्यान दीजिए हमको क्या करना है, मैं आपसे मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, अगर आप इन सारे नियम को बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं तो मैं आपको एकदम कंफर्म बता दें, पूरी गारंटी के साथ मैं बता रहा हूँ कि कोई भी क्वेश्चन आपका कहीं से भी फंसेगा नहीं, आप आसानी से सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, देखिए क्या है कि यहाँ पे लिखा हुआ है एक हजार बत्तीस, तो मैं क्या कर रहा हूँ, लास्ट के दो अंक इकाई और दहाई को लेना है और उसमें क्या करना है, उनको चेक करना है क्या यह फोर से डिवाइड हो रहे हैं कि नहीं। अगर यह फोर से डिवाइड हो गया तो आप जान जाइए कि जो है क्या कहते हैं कि पूरी संख्या जो चाहे जितनी बड़ी संख्या होगी वह किससे डिवाइड हो जाएगा बच्चों आपका फोर से। अगर ये फोर से डिवाइड नहीं हो रहा है तो आप जानिए वह संख्या किसी अन्य संख्या से डिवाइड होगा। चेक करते हैं इसको, देखते हैं, देखिए क्या लिखा है एक हजार बत्तीस। ठीक है बच्चों, एक हजार बत्तीस को अगर हम फोर से डिवाइड करेंगे, सॉरी सॉरी बत्तीस को अगर हम फोर से डिवाइड करेंगे तो बच्चों क्या हो जाएगा, ये चार का पहाड़ा पढ़िए, चार का अगर पहाड़ा पढ़ेंगे तो क्या आठ चौका बत्तीस, आप सब अच्छी तरीके से जानते हैं। अब क्या हो जाएगा, पूरा पूरा क्या हो जाएगा, कट गया। इसका मतलब कि जो एक हजार बत्तीस है वो क्या होगा बच्चों, फोर से पूरी पूरी विभाजित हो जाएगी। ठीक है, आते हम लोग अगले नियम की तरफ बढ़ते हैं। ध्यान दीजिए अगला नियम हमारा क्या कहता है, अगला नियम कहता है, ध्यान दीजिएगा, अगला नियम कह रहा है कि पांच से विभाजिता का नियम, पांच से विभाजिता का नियम मतलब कि वो संख्या जो पांच से केवल डिवाइड होती हैं। ठीक है बच्चों, ऐसी संख्याएं जो केवल पांच से डिवाइड हों। देखिए वो कौन सा हो गया आपका, ध्यान दीजिएगा। देखिए इसके लिए क्या करना है कि इकाई का अंक जीरो या पांच होना चाहिए। पांच से वही संख्या विभाजित होंगी जिनका इकाई का अंक क्या होना चाहिए, जीरो या पांच। इकाई का मतलब जो लास्ट वाला होता है, लास्ट वाला ये अंक, ये अंक क्या होना चाहिए, जीरो और पांच, या जीरो रहे या पांच है, दोनों में से अगर कोई है तो आप एकदम कंफर्म हो जाइए, एकदम निश्चिंत हो जाइए कि वह संख्या पूरी पूरी क्या हो जाएगी, पांच से एकदम आसानी से जो है एकदम आराम से क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगी। देखिए जैसे 130 को देख रहे हैं ना, अभी 130 क्या है बच्चों, ध्यान दीजिएगा, 130 क्या है बच्चों, ध्यान देने, यहाँ पे क्या है, जीरो है लास्ट में, ये लास्ट में क्या है, जीरो, इसका मतलब 130 पाँच से क्या हो जाएगा, पूरा पूरा विभाजित। 1445 देख रहे हैं ना, 1445 लास्ट में क्या है आपका, पांच है, इसका मतलब ये भी पांच से पूरी पूरी क्या हो जाएगी, विभाजित हो जाएगी। देखिए ये जो हमने अभी आपको पांच नियम बताए, इन पांचों नियम पे ध्यान दीजिए, दीजिएगा। पहला ये दो से विभाज्यता का नियम, दूसरा ये तीन से विभाज्यता का नियम, तीसरा बच्चों ये चार से विभाज्यता का नियम, चौथा ये पांच से विभाज्यता का नियम। ये तो पांचों आपके बेहद इंपॉर्टेंट है, इनको आपको बहुत अच्छी तरीके से जानना है। एक लास्ट और है जो है, ये कहीं कहीं आपका जरूरत पड़ सकता है, कहीं कहीं आप देखना चाहें, क्योंकि ये जो सिक्स होता है तो आप अच्छे तरीके से जानते हैं कि सिक्स आपका दो से भी डिवाइड हो सकता है, थ्री से डिवाइड हो सकता है, तो इसके लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं, लेकिन देख लेते हैं। देखिए क्या कह रहा है कि दो और तीन से विभाजित, विभाजित होने वाली संख्या सिक्स से विभाजित हो। सीधी सी बात है, जो संख्या दो से विभाजित हो सकती है, जो संख्या तीन से विभाजित हो सकती है, वो आसानी से क्या होगी बच्चों, वह सिक्स से भी विभाजित हो सकती है। ठीक है, हम उम्मीद करते हैं कि ये पांचों नियम आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर आपको इनको, अगर आप ये जो पांचों नियम हमने आपको बताया, अगर आप इनको अपने कॉपी में नोट करना चाहते हैं तो आप नोट डाउन कर सकते हैं, और नहीं तो अगर आपको ये पूरा नियम, ये जो आप देख रहे हैं, अगर ये आपको पूरा चाहिए इसका पीडीएफ फॉर्म, तो आप उसी प्रकार से जिस तरीके से मैं बता रहा हूँ, आपको जो है क्या कहते हैं, आपको हमारा Whatsapp Number है eight five four three zero two zero five zero eight. आप यहाँ पे हमें क्या करिए, मैसेज करिए, वहाँ पे मैं इसका पीडीएफ दे दूंगा। आप आराम से चाहे प्रिंट निकाल लीजिए और चाहे जैसे आपको उचित लगे आप उसका, उसका उपयोग कर सकते हैं। देखिए बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही हो, हमारा पढ़ाया हुआ आपको समझ में आ रहा है, तो कृपया आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, जिससे हमें भी अच्छा लगेगा कि आप, आपके द्वारा हमें मोटिवेट किया गया है और हमें अच्छा लगेगा कि नहीं आप हमारे वीडियो को पसंद कर रहे हैं और हम कुछ नया करने का पूरा प्रयास आपके साथ प्रयास करते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। देखिए क्वेश्चन हमारा क्या कहता है।
देखिए क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, फिर से क्वेश्चन हम लोग पढ़ते हैं तो बहुत आसानी से क्वेश्चन हम लोग कर लेंगे। देखिए क्या करा है, निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंडों के, ठीक है बच्चों, यहाँ क्या करा है, निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। मतलब ये जो नीचे पांच आपके क्वेश्चन एक दो तीन, मतलब Question no 1 अपने बुक में जाएंगे, Question no 1 में पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन, पांचवा क्वेश्चन, इनको क्या करना है, निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में क्या करना है, इनको व्यक्त करना है। ठीक है बच्चों, चलते पहले क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। वेरी वेरी इजी क्वेश्चन है, आप एकदम इतना सरल है कि आप खुद ही नहीं सोच पाएंगे। देखिए पहले क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। पहला क्वेश्चन हम लोग का क्या कहता है बच्चों, 140। ठीक है बच्चों, क्या कह रहा है, 140। अब देखिए 140 का हम लोग को क्या करना है, हम लोग को क्या करना है, गुणनखंड करना है। गुणनखंड करने से पहले बच्चों हम लोग को ध्यान देना है, क्या करना है कि आप सब छोटी कक्षाओं में पढ़े होंगे जो है एलसीएम के बारे में, तो उसी से रिलेटेड, उसी से रिलेटेड है। देखिए गुणनखंड कैसे करते हैं, जैसे आपका है देखिए 140 है, ठीक है, तो मैंने इसके पहले जो नियम बताया था विभाज्यता का नियम, तो विभाज्यता का नियम क्या कहता है कि आप उनको देखिए कि लास्ट वाली संख्या को पहले देखिए, लास्ट वाले जो अंक है, लास्ट वाला अंक यहाँ पे क्या है, जीरो है। ठीक है, लास्ट वाला अंक क्या है बच्चों, जीरो है। और जीरो है तो आप जानते हैं कि जहां पे आपका जीरो रहे, दो रहे, चार रहे, छह और आपका क्या रहे, आठ रहे, तो वह संख्या किससे डिवाइड होगी बच्चों, दो से विभाजित हो जाएगी। समझ में आ रहा है? आप समझ लीजिए कि जब वो दो से विभाजित हो जाएगी, इसका मतलब ये जो आपका 140 दिया ये भी क्या हो जाएगा आपका दो से विभाजित। और जब इसको दो से विभाजित करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा आपका 70 आएगा, 70। ठीक है, अब फिर देखिए यहाँ पे लास्ट में जीरो आ गया, आप देख रहे हैं यहाँ पे लास्ट में जीरो आ गया, फिर हम इसको दो से डिवाइड कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका 35। समझ में आ रहा है? अब देखिए यहाँ पे क्या आ गया 35। अब 35 जो है आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि लास्ट में यहाँ पे क्या है आपका 5 है। ठीक है, देखिए 5 तो आपका 3 के भी टेबल में आता है, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, जानते हैं, मतलब थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा क्या है ट्वेल्व, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, पाँच आता है। लेकिन अगर आपके मन में डाउट है कि हाँ वहां पे भी 5 आता है, तो हम कहीं तो ये संख्या पाँच थ्री से तो नहीं कटेगा, इसके लिए आप आसानी से इसको चेक कर लीजिए, दोनों को आप ऐड कर दिए, 3 और 5 ऐड करेंगे तो 8 आएगा, और ये 8 जो है ये 3 से तो डिवाइड होगा नहीं बच्चों, और जब ये 3 से डिवाइड नहीं होगा इसका मतलब 35 तो आपका 3 से नहीं डिवाइड होगा, इसलिए इसको हम लोग किससे करेंगे बच्चों, 5 से। किससे करेंगे, 5 से। अब 5 सेवन जा कितना हो जाएगा आपका 35, और सेवन वन जा कितना हो जाएगा आपका बच्चों 7। ठीक है, अब देखिए इसको सॉल्व कैसे करते हैं, ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ क्या करेंगे हम लोग, हल करेंगे। हल क्वेश्चन क्या है हमारा 140 है, 140 का जब हम लोग विभा-, उसको विभाजित किए तो क्या मिला हम लोग को, टू इंटू टू इंटू क्या मिला, फाइव मिला, और क्या मिला बच्चों हमको सेवन। ठीक है, समझ में आ रहा है। अब आगे ध्यान दीजिएगा, आगे क्या करेंगे हम लोग, इसको आगे ऐसे लिख सकते हैं। देखिए ये चीज जो आप देख रहे हैं ये दो है, ठीक है, आप देख रहे हैं ना यहाँ दो दो बार दी आया है, तो हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं टू की पावर टू इंटू क्या लिख सकते हैं बच्चों, फाइव इंटू क्या लिख सकते हैं, सेवन। समझ में आ रहा है। देखिए यही आपका आंसर है। देखिए हम इसको एक अच्छे वे में लिखते हैं, इसको लिख सकते हैं अतः, अतः 140 के अभाज्य, अभाज्य गुणन खंडों, गुणन खंडों के गुणनफल, गुणनफल, गुणनफल क्या होगा बच्चों, टू की power two into five into seven है। बच्चों हम उम्मीद करते हैं कि क्वेश्चन आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया। अगर ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया तो जान जाइए कि इसके आगे के सारे क्वेश्चन आप आसानी से एकदम बहुत ही सरल तरीके से कर सकते हैं। आइए हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो को देखते हैं, सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए सेकंड क्वेश्चन हमारा क्या है, 156। देखते ना बच्चों यहाँ क्या है आपका 156। क्वेश्चन सेकंड को देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन हमारा क्या है बच्चों, सेकंड क्वेश्चन देखिए, सेकंड क्वेश्चन बच्चों हमारे दिया है 156। समझ में आया। अब देखिए ये जो आपको 156 दिया है इसी को फिर उसी तरीके से करेंगे जैसे आप पहले किए थे। फिर उसी प्रकार से आप क्या करिए कि साइड में आइए, अपने रफ कार्य कर सकते हैं, ठीक है। 156 आप यहाँ क्या करिए, लास्ट के अंक को देखिए, लास्ट का अंक 6 दिया है, इसका मतलब ये किससे डिवाइड होगा आपका, दो से। दो से इसको डिवाइड कर दीजिए, कितना बचेगा आपका यहाँ पे, सात दूना के चौदह, यहाँ क्या होगा आपका सोलह, यहाँ और आठ दूना के सोलह, फिर दो से करेंगे, ठीक है, दो तिया के छः और दो नवा अट्ठारह, ठीक है बच्चों। फिर देखिए यहाँ पे नाइन, देखा नाइन और थ्री ऐड करेंगे तो आपका क्या आएगा बच्चों, ट्वेल्व। ट्वेल्व आएगा, इसका मतलब थर्टी नाइन आपका थ्री से डिवाइड हो जाएगा, और जब थ्री से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा थर्टीन, मतलब तेरह तिया उनतालीस, ये फिर आपका उसी प्रकार से, समझ में आया। आगे बढ़ते हैं, हम लोग इसको हल करेंगे। हल कैसे करेंगे, हल, ठीक है, क्या लिखेंगे 156 बराबर क्या हो जाएगा बच्चों, two into two into three into क्या होगा आपका थर्टीन। फिर उसी प्रकार से क्या होगा, जैसे ऊपर किए हैं आप, यहाँ आप देख रहे हैं ये आपका डबल है, इसको क्या लिखेंगे टू की power two into three into क्या करेंगे बच्चों थर्टीन। अतः, अतः 156 के अभाज्य, अभाज्य गुणनखंडों, गुणनखंडों के गुणनफल, गुणनफल दो के पावर दो इंटू थ्री इंटू थर्टीन है। समझ में आ रहा है बच्चों? चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number three. Question number three देखिए बच्चों हमारा क्या कह रहा है। Question नंबर थ्री कह रहा है कि अड़तीस सौ पच्चीस, क्या कह रहा है, अड़तीस सौ पच्चीस, इसका हम लोग को क्या करना है, गुणनखंड करना है। गुणनखंड के बाद इसका क्या बताया हम लोग को, गुणनफल व्यक्त करना है। आगे देखते हैं कि अड़तीस सौ पच्चीस को Question नंबर थ्री को सॉल्व करते हैं। देखिए बच्चों Question नंबर थ्री अड़तीस सौ पच्चीस, ठीक है बच्चों। अभी अड़तीस सौ पच्चीस है, हमको इसको क्या करना है, इसका गुणनखंड करना है, उसका इसके गुणनफल को प्राप्त करना है, ठीक है। देखिए फिर उसी प्रकार से जैसे आप कर रहे थे साइड में जाइए, आप चाहे रफ वर्क करिए, क्या लिखे अड़तीस सौ पच्चीस। अब लास्ट के अंक को चेक करिए, लास्ट के अंक को आपको क्या करना है, चेक करना है। लेकिन हमने क्या बताया था, आप जानते हैं कि ये जो आपका फाइव है वो थ्री के टेबल में भी आता है, फाइव में तो आता ही है। तो हम लोग इसको एक बार क्या करते हैं बच्चों, ऐड करके देख लीजिए कहीं ये संख्या जो आपकी पूरी दी गई है कहीं थ्री से डिवाइड नहीं हो रहा है। तो आप क्या करें, three plus eight plus two plus five, ठीक है बच्चों, आपका आठ तीन ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह दो कितना हो जाएगा बच्चों आपका तेरह, और तेरह पाँच क्या हो जाएगा अट्ठारह, ठीक है। ये जो आपका अट्ठारह है, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह दो कितना हो जाएगा बच्चों तेरह, और तेरह पाँच क्या होगा आपका अट्ठारह। अट्ठारह आप जानते हैं थ्री से क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, ठीक है बच्चों। ये जो आपको देख रहे हैं ये थ्री से क्या हो जाएगा आपका डिवाइड हो जाएगा। जब ये थ्री से डिवाइड हो जाएगा इसका मतलब क्या होगा कि ये जो अड़तीस सौ पच्चीस देख रहे हैं ये भी क्या हो जाएगा बच्चों आपका थ्री से डिवाइड हो जाएगा। जब हम इसको थ्री से डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा बच्चों हम लोग को बारह सौ पचहत्तर, ठीक है बच्चों। फिर हम क्या करते हैं इसको, फिर इसको थ्री से डिवाइड करते हैं तो क्या मिलेगा बच्चों हम लोग को चार सौ पच्चीस मिलेगा। अब फिर देखिए लास्ट में बच्चों आपका वही पाँच है। फिर हम लोग इसको चेक करते हैं, ऐड करते हैं, देखिए क्या यह थ्री से डिवाइड होता है कि नहीं। Four plus two plus five, four plus two plus five क्या होगा बच्चों, फाइव और टू कितना हो जाएगा बच्चों आपका सेवन, और फोर कितना हो जाएगा आपका इलेवन। थ्री के टेबल में इलेवन आता नहीं, इसका तो यह संख्या आप किससे डिवाइड होगी बच्चों फाइव से। फाइव से डिवाइड करेंगे कितना आएगा बच्चों आप लोग का एट्टी फाइव, और फिर इसको फाइव से डिवाइड करेंगे कितना आएगा बच्चों आपका सेवेंटी, ठीक है। फिर सेवेंटी से करेंगे कितना आएगा आपका बच्चों वन, ठीक है। देखिए उसी प्रकार से जैसे आप पहले किए हुए हैं, लिखेंगे हल, ठीक है, अड़तीस सौ पच्चीस बराबर क्या हो जाएगा बच्चों आपका, ध्यान दीजिएगा इस पे देखिए थ्री देख रहे हैं ना पूरा, मतलब क्या होगा आपका three into three into five into five into क्या होगा बच्चा आपका सेवनटीन, ठीक है। फिर उसी प्रकार से क्या करना है आपको, थ्री देख रहे हैं यहाँ पे टू टाइम्स है और फाइव भी आपका टू टाइम्स है, दो बार दिया हुआ है, तो यहाँ क्या थ्री की पावर टू इंटू क्या है बच्चों आपका फाइव की पावर टू इंटू क्या हो गया आपका सेवनटीन। हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, अतः अतः थ्री एट टू फाइव अड़तीस सौ पचास पच्चीस के अभाज्य अभाज्य गुणन खंड के गुणनफल के गुणनफल थ्री के पावर टू इंटू फाइव के पावर टू इंटू सेवनटीन है। ठीक है बच्चों, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, क्या कह रहा है, पाँच हजार पाँच, क्या कह रहा है, पाँच हजार पाँच। आइए देखते हैं हम इनका क्या करते हैं, गुणनखंड करते हैं। गुणनखंड करने के बाद हम इनका गुणनफल ज्ञात करते हैं। ध्यान दीजिए, देखिए बच्चों, चलते Question no फोर की तरफ। Question no फोर क्या कह रहा है, पाँच हजार पाँच। पाँच हजार पाँच का हमको क्या करना है बच्चों, गुणनखंड करना है। गुणनखंड करने के बाद हम लोग इसको क्या, इसका क्या प्राप्त करना है, गुणनफल प्राप्त करना है। ठीक है बच्चों, फिर उसी प्रकार से हम लोग यहाँ क्या करेंगे, पाँच हजार पाँच साइड में लिखेंगे। फिर हम लोग इसका क्या करेंगे, गुणनखंड करेंगे। गुणनखंड करेंगे तो लास्ट वाली संख्या क्या है हमारी बच्चों, पाँच दी गई है। समझ में आ रहा है, लास्ट वाली संख्या हमारी क्या है बच्चों, पाँच है। अब जब पाँच है तो इसका मतलब क्या होगा, पहले हम पूरी संख्या को ऐड करेंगे तो फाइव प्लस फाइव टेन आएगा और टेन आपका थ्री से डिवाइड नहीं होगा। इसका मतलब यह संख्या किससे डिवाइड होगी बच्चों, फाइव से। अब फाइव से जब डिवाइड करेंगे कितना आएगा, वन जीरो जीरो वन। समझ आ रहा है बच्चों। अब देखिए संख्या अगला किससे डिवाइड होगा, सेवन से। किससे होगा बच्चों, सेवन से। जब सेवन से डिवाइड करेंगे बच्चों तो सेवन वन जा सेवन, यहाँ क्या आ जाएगा, तीस हो जाएगा, थर्टी। और सेवन फोर जा, सेवन फोर जा मतलब सात चौक अट्ठाईस। उसका फिर बच्चों आपका यहाँ पे दो बचेगा और सेवन थ्री जा क्या हो जाएगा आपका ट्वेंटी वन। मतलब यहाँ पे आपका क्या आएगा बच्चों, यहाँ पे क्या आएगा आपका वन फोर्टी थ्री। समझ में आ रहा है बच्चों। फिर इसी प्रकार से इस संख्या को फिर डिवाइड करेंगे। अब यह संख्या किससे डिवाइड होगा बच्चों, इलेवन से डिवाइड होगा। जब इलेवन से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा बच्चों आपका थर्टीन, और फिर थर्टीन से करेंगे बच्चों यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका वन। समझ में आ रहा है, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा। फिर उसी प्रकार से हम लोग यहाँ क्या करेंगे, हल क्या करेंगे बच्चों, यहाँ पे हम लोग हल करेंगे। ठीक है, क्या लेंगे हम लोग, पाँच हजार पाँच बराबर हम लोग को क्या प्राप्त हुआ है बच्चों, five into seven into eleven into क्या प्राप्त हुआ बच्चों, थर्टीन। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं कोई भी संख्या रिपीट नहीं कर रही है, आप ध्यान दे रहे हैं कोई भी यहाँ पे संख्या रिपीट नहीं कर रही है, इसका मतलब सिंपली से यही इसका आंसर हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे बच्चों, लिखेंगे अतः, अतः पाँच हजार पाँच के अभाज्य, अभाज्य गुणन, गुणन खंडों का गुणनफल गुणनफल क्या प्राप्त हुआ है बच्चों? Five into seven into eleven into thirteen. ठीक है बच्चों, यही हमें क्या हुआ? प्राप्त हुआ। ये आपका क्या हो गया? आंसर हो गया। आते हैं लास्ट क्वेश्चन जो बचा हुआ है, सबसे लास्ट वाला हम लोग। अगला क्वेश्चन आपका आता है बच्चों सात हजार चार सौ उनतीस। हमको क्या करना है बच्चों, इसका सात हजार चार सौ उनतीस का गुणनखंड ज्ञात करना है और गुणनखंड करने के बाद हम लोग को क्या करना है, गुणनफल निकालना है। ठीक है, चलते हैं इस क्वेश्चन को करते हैं। सात हजार चार सौ उनतीस लिखते हैं Question number फाइव, सात हजार चार सौ उनतीस। ठीक उसी प्रकार से इसका भी करेंगे, बगल में चाहे आप रफ वर्क करिए। सात हजार चार सौ उनतीस, इसको किससे डिवाइड करेंगे? देखिए बच्चों, ये थोड़ा सा, ये जो अंक दिया है थोड़ा डिफिकल्ट है, तो आप जरूरी ये नहीं है कि सारी संख्याएं दो, दो से, चार से, छह से, तीन से, पाँच से डिवाइड हो। कोई कोई संख्याएं ऐसी होती हैं कि जो बड़ी संख्याओं से भी डिवाइड होती हैं। तो यह जो संख्या है बच्चों, ये आपका सेवनटीन से डिवाइड होगा। यह क्या होगा? सेवनटीन से विभाजित होगा। ध्यान दीजिएगा क्या आएगा आपका चार सौ सैंतीस। ठीक है, फिर इसी संख्या को, ये जो आप नीचे देख रहे हैं, इस संख्या को चार सौ सैंतीस को हम लोग इसको किससे डिवाइड करेंगे? नाइनटीन से करेंगे। तो हम लोग को क्या प्राप्त होगा बच्चों? ट्वेंटी थ्री। और फिर ये आपका ट्वेंटी थ्री किससे डिवाइड होगा? केवल ट्वेंटी थ्री से। समझ में आ रहा है? तो आगे बढ़ते हैं, हल करते हैं इस क्वेश्चन को। हल करते हैं, क्या होगा आपका? Seven four two nine equal to क्या प्राप्त हुआ हमें बच्चों? सत्रह गुणित उन्नीस गुणित क्या प्राप्त हुआ? ट्वेंटी थ्री। समझ आ रहा है? इसमें भी कोई भी संख्या रिपीट नहीं कर रही है, तो क्या लिखेंगे? अतः अतः पांच हजार पांच के अभाज्य गुणनखंड, अभाज्य अभाज्य गुणनखंड का गुणनफल गुणनफल क्या प्राप्त हुआ बच्चों? सत्रह गुणित उन्नीस गुणित ट्वेंटी थ्री, तेईस। ठीक है, है ठीक बच्चों, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो कृपया आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। अगर बच्चों आपको ये जो ये नियम है विभाज्यता का नियम, ये पांचों नियम अगर आपको चाहिए तो आप हमारे Whatsapp Number पे मैसेज करिए, वहाँ पे ये आपको पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएगा। चाहे आप इसका प्रिंट निकाल लीजिए और चाहे जैसे आपको उचित लगे इसका आप उपयोग कर सकते हैं। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।